पाँच राज्यों में चुनाव हुआ, विधानसभा चुनाव, और तीन राज्यों में BJP की जीत हुई, एक में Congress की जीत हुई। और इस तरह से देखें तो Congress की जो उम्मीदें थी उस पर पानी फिर गया। तो हमारे साथ BK Ravi हैं, पूर्व IPS अधिकारी हैं, सीनियर IPS, डीजीपी से रिटायर हुए हैं तमिलनाडु पुलिस से, और बिहार में राजनीति कर रहे हैं, यहीं बिहार इनका घर हुआ, Congress ज्वाइन किए हैं सर। तो आज हमारे चैनल में आप पहली बार आए हैं सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो हम राजनीति की बाद में बात करेंगे। आप दलित समाज से आते हैं, IPS बने, डीजीपी बने, तो एक दलित समाज का बच्चा, उस समय तो छोटे थे आप, कैसे पढ़ा और IPS बन गए, तो थोड़ा सा इस पे हम जानेंगे कि और कहाँ घर हुआ सर, आपका परिचय।
Ved Prakash जी, आपको भी और आपके चैनल को जो देख रहे हैं दर्शकों को मेरा जो है नमस्कार। मेरा नाम ब्रजकिशोर रवि हुआ और मेरा घर सहरसा ज़िले में महिषी थाने में एक गांव है सरोनी, वहाँ का मैं निवासी हूँ। और आ, मेरी जो है पढ़ाई कई जगहों पर हुई। दिल्ली में हुई कुछ समय के लिए, कुछ समय के लिए रांची में हुई और कुछ समय तब उसके बाद से मेरी पढ़ाई जो है सहरसा में हुई। और मैंने सहरसा से ही मैट्रिक पास किया और मैट्रिक पास करने के बाद मैं फिर पटना कॉलेज आ गया। पटना कॉलेज से मैंने समाजशास्त्र में ऑनर्स किया और मैं यहाँ का टॉपर रहा, फर्स्ट क्लास फर्स्ट। और उस समय हम, मेरे को नहीं लगता है कि कोई दलित का कोई आदमी जो है फर्स्ट क्लास फर्स्ट करे जनरल में। और उसके बाद जो है मैं दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स गया, जहाँ पर मैंने एमए की परीक्षा, सॉरी, एंट्रेंस दिया, वहाँ भी फिर मैंने टॉप किया। और दिल्ली विश्वविद्यालय के जो सबसे जो सबसे बड़ा हॉस्टल है, सबसे अच्छा हॉस्टल है, जुबली हॉल में मैं गया और वहीं से मैंने एमए किया और एमफिल कर रहा था। उसी दौरान में आ, मैं एमफिल पूरा करने के लिए JNU भी गया और जब एमफिल कर ही रहा था तो नौकरी में आ गया और फिर मैं तमिलनाडु कैडर में एज ए IPS अफसर वहाँ मैं चला गया।
पूरी ज़िंदगी अभी तक की IPS रहे, पुलिस पदाधिकारी बड़े पद पर, और अब आए हैं राजनीति में, पूरे धूमधाम जोरदार तरीके से Congress ज्वाइन किए दो दिन पहले। Congress क्यों?
Congress इसलिए भी कि एक तो जो Congress की विचारधारा है वो मेरी विचारधारा भी लगभग वही है, जैसा पार्टी सोचती है वही सोच हमारी है। जैसे कि अगर आप देखें कि जो उनके पांच वैल्यूज़ हैं Congress के, वो है प्रजातंत्र, वो है राष्ट्रवाद, वो है सामाजिक न्याय, वो है धर्मनिरपेक्षता और वो है समेकित विकास सबों के लिए। और अगर आज के स्थिति को आप देखते हैं तो देश को बांटने की राजनीति हो रही है, चाहे वो संघ से हो, चाहे वो BJP से हो, चाहे वो गवर्नमेंट से हो। बेरोज़गारी जो है वो चरम सीमा पर है, महंगाई चरम सीमा पर है। तो उन सब के लिए जो है कि एक ही पार्टी थी जो कि राष्ट्रीय पार्टी है, Congress पार्टी, और वही इसका विरोध कर रही है। राहुल गांधी के पदयात्रा के बाद जो चेंज हम लोगों ने हिमाचल में देखा, हिमाचल के राज्यों का जो जो हुए वहाँ पर चुनाव और जो कर्नाटका में देखा गया, तो उससे जो है काफ़ी जो है लहर आई, कुछ परिवर्तन आए हैं। तो Congress पार्टी मैंने इसलिए भी जो है ज्वाइन किया कि मेरी पारिवारिक पृष्ठभूमि भी जो है Congress की रही है। मेरे स्वर्गीय बाबूजी तुलमोहन राम, वो स्वतंत्रता सेनानी रहे, एक बार एमएलए रहे और तीन बार Congress के एमपी रहे। तो इन दो दो कारणों से, एक Congress की विचारधारा और दूसरी मेरी पारिवारिक Congress की पृष्ठभूमि।
पिताजी एक बार विधायक रहे, तीन बार सांसद रहे Congress से।
जी जी हाँ, जी हाँ, और स्वतंत्रता सेनानी भी रहे। उनके ऊपर में शूट एट साइट ऑर्डर था। हमारे मतलब उनके घर की करीब 36 बार ब्रिटानिया सरकार ने कुर्की की थी। जी।
तो अब जो Congress की हार हुई सर, छत्तीसगढ़ में तो लग नहीं रहा था कि इस तरह की हार होगी। हालांकि राजस्थान की बात करें तो वहाँ तो अल्टरनेट चलता है, एक बार BJP Congress, तो ये पचने वाली बात है कि राजस्थान में बात पचे। मध्य प्रदेश में और छत्तीसगढ़ में ऐसा क्यों?
देखिए, वहाँ पर Congress ने काफ़ी अच्छा जो अपना चुनाव प्रचार जो है किया है। बट अगर आपने देखा हो, होगा कि ईडी, इनकम टैक्स और सीबीआई का जो मिसयूज़ और अब्यूज़ किया गया, जब छत्तीसगढ़ में जो है मुख्यमंत्री के जो भी स्टाफ थे उनके जो है खिलाफ ईडी आई, सीबीआई आई, तो इन सब चीज़ों का भी काफ़ी कुछ जो है प्रभाव पड़ा। फिर जो है छत्तीसगढ़ के चीफ चीफ मिनिस्टर के अगेंस्ट में एक फेक वीडियो वायरल भी आया था, तो उन सब का प्रभाव भी था। और आपने देखा होगा, आपके ही जो है मीडिया में आया था कि एमपी में बालाघाट पर आई मीन कि काउंटिंग के पहले ही पोस्टल बैलेट पेपर के साथ छेड़छाड़ की गई थी। तो हमें शक है कि कहीं ना कहीं जो है तंत्र इसमें मिसयूज़ किया गया है और उसका जो है गलत तरीके से उपयोग किया गया है।
आपको ईवीएम पे डाउट होता है सर?
बिल्कुल होता है। आप अगर ये देखें कि देश के जो विकसित राष्ट्र हैं, चाहे वो यूएसए हो चाहे वो यूके हो, वहाँ भी वो बैलेट पेपर का यूज़ करते हैं। तो जब डेवलप्ड स्टेट और लोग कहते हैं कि अमेरिका की भी जो डेमो डेमोक्रेसी है, जो प्रजातंत्र है, वो काफ़ी अच्छी है और सुदृढ़ है। तो जब वहाँ के सरकार, वहाँ के लोग भी बैलेट पेपर से ही अपना इलेक्शन करवाते हैं, तो भारत में ये क्यों नहीं हो सकता?
तो लाने वाले तो Congress ही, आपकी पार्टी है, तो लाइए सर ईवीएम, उनकी सरकार Congress की सरकार में आया है।
देखिए, कई बार जो है पार्टियाँ गलती करती हैं और चाहिए ये कि उन गलतियों को जो है फिर से आदमी जो है ठीक करे, सुधार करे और जो हमारे प्रजातंत्र के लिए अच्छा हो, जहाँ पर कि ट्रांसपेरेंसी हो, पारदर्शिता हो, उस सिस्टम को लाना चाहिए।
राहुल गांधी की छवि बनाई जा रही थी, भारत जोड़ो यात्रा हुई और कई अच्छे भाषण हुए राहुल गांधी के और काफ़ी लोग जुड़े, चाहे फिल्म जगत से हों या बाकी अलग अलग क्षेत्रों से। तो राहुल गांधी प्रधानमंत्री का चेहरा होंगे सर? अब लगता है कि इस तरह की जो हार हुई इससे?
देखिए, राजनीति में हार और जीत तो होती रहती है और माननीय राहुल गांधी जी में एक Congress के वरिष्ठ नेता हैं, वो Congress को एक दिशा दे रहे हैं और वो एक नेता के तौर पर अब जो है काफ़ी इस्टेब्लिश हो गए हैं, तो वो अपना काम कर रहे हैं। बाकी जो है जो Congress के कार्यकर्ता हैं, जो जनता है, वो सोच सोचे, वो अपना काम करे और Congress का हाथ जो है वो मजबूत करें।
क्योंकि सर आप अनुसूचित जाति से आते हैं और पूरे देश में जो दलित नेता में सबसे बड़ा चेहरा है वो मायावती जी हैं, उनकी अपनी पार्टी है बहुजन समाज पार्टी, बहुजनों की पार्टी। तो उनको अलग करके क्या राहुल गांधी या Congress से कोई प्रधानमंत्री हो सकते हैं आज के दौर में, जब इस तरह का रिजल्ट आ रहा हो, सारे फार्मूले फेल हो रहे हो?
देखिए, ऐसा है कि बहन जी को भी दरकिनार किसने किया है? Congress ने तो नहीं किया है। शायद BJP की के जो तंत्र हैं, आई मीन ईडी और सीबीआई और इनकम टैक्स, इनके प्रभाव में मायावती जी चुप चुपचाप बैठी हुई हैं। मेरे को क्या लगता है कि अब इस महीने में शायद हो सकता है कि वो कुछ सोचें और इंडिया गठबंधन में आ, आने की जो है बात करें।
वो बोल रही थी कि चुनाव के बाद, विधानसभा चुनाव के रिजल्ट के बाद हम तय करेंगे क्या करना। तो ऐसे में आप Congress की ओर से न्योता मिलेगा बहन जी को?
मिल सकता है और Congress के सभी दल चाहेंगे कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा लाइक माइंडेड पार्टीज़ हों, जितने से ज़्यादा से ज़्यादा हम शामिल कर सकें उसकी कोशिश होगी, कोशिश जा, जारी भी है।
अच्छा सर, आप राजनीति में आए, बिहार आए, धूमधाम से पार्टी ज्वाइन किए, कहाँ से चुनाव लड़ेगा सर?
देखिए, ये अभी मैं आपको कुछ नहीं कह पाऊँगा जब तक कि पार्टी ना कहे कि आप आइए। और मैं अभी सिर्फ कार्य करता हूँ और मैं पार्टी के आदेशों का इंतज़ार करूँगा। वो जहाँ से भी कहेंगे वहाँ से मैं चुनाव लड़ सकता हूँ। अगर वो कहें कि आप संगठन में काम करें तो मैं उसमें भी काम करने के लिए तत्पर हूँ, तैयार हूँ।
अच्छा सर, आप, आपको क्या, आप BK Ravi से कोई पूछे, IPS रहे हैं सर आप, कि ऐसा क्या किया जाए जिससे BJP हार जाए और महागठबंधन इंडिया अलायंस जीत जाए, ऐसा कुछ एक आध चीज़ लगता है आपको कि ये करने से BJP की हार हो सकती है?
अगर हम BJP के जो असफलताएं हैं, BJP के ऊपर जो आरोप हैं, उनको अगर हम पब्लिक की भाषा में पब्लिक तक पहुंचा दें तो BJP को हराया जा सकता है। नामुमकिन है नहीं और कठिन थोड़ा सा हो सकता है, लेकिन अगर जो आरोप उन पर आए हैं, जैसे कि अडानी का केस आ रहा है, बाकी और जो पीएसयू जो बिक रहे हैं, बेचा जा रहा है, अब आप पंद्रह सौ करोड़ आपने कर्जा, गवर्नमेंट ने कर्जा माफ़ कर दिया है, किन के लिए? सिर्फ बत्तीस पूंजीपतियों के लिए। तो अगर इस इन सब चीज़ों को, इन आरोपों को अगर अच्छे ढंग से जनता के बीच में लेके जाया जाए तो BJP को हराया जा सकता है।
गरीबों को अनाज दे रहे हैं फ्री में, जो परसेप्शन है लोगों का, गरीब लोग, गरीब लोग भी कह रहे हैं कि हम लोग को अनाज मिल रहा है, दो हज़ार रुपया मिलता है कुछ कुछ दिन में, दो चार महीना में, उसी में वो लोग खुश हैं सर। और क्या चाहिए, वो लोग कहते हैं हमको तो मिल रहा है बहुत बढ़िया, पूरे दुनिया में डंका बज रहा है मोदी जी का।
हाँ, तो वो टंका ऐसा भी है कि आप जब ये कहते हैं, BJP जब ये कहती है कि हम 80 करोड़ जनता को हम पाँच किलो अनाज दे रहे हैं, इसका मतलब ये भी है कि 80 करोड़ जनता गरीब है, गरीबी रेखा के नीचे है। तो अगर आप इसको उस दृष्टिकोण से देखिएगा कि 80 करोड़ जनता को पाँच किलो अनाज की ज़रूरत क्यों है, क्योंकि उनके पास उन, उतनी आमदनी नहीं है और आप ये देख करके आप उनको कवर करना चाहते हैं, आप उनको जो है इन्फ्लुएंस करना चाहते हैं, आप उसको जो है प्रभावित करना चाहते हैं। तो ये बात भी तो है कि अगर हमें अनाज की ज़रूरत नहीं है और फिर भी अगर आपको अनाज दिया जा रहा है तो इसको तो वो खुद कहते हैं कि ये जो है रसमलाई है, रबड़ी है, फ्री बीज हैं।
हम्म।
तो अगर आप अपने ही जनता को आप पंगु पंगु जो है बना रहे हैं कि आप कह रहे हैं कि हम तो आपका खाना पीना तो आपको हम दे ही रहे हैं, आप काम ना करें क्योंकि काम ये जो है जनरेट भी नहीं हो रहा है, बेरोजगारी जो है बढ़ती जा रही है। दो करोड़ सालाना नौ साल में अठारह करोड़, वो रोजगार कहाँ गई?
नौकरी।
जी। और कुछ आप चाहेंगे?
हाँ, नीतीश कुमार बिहार में, नीतीश कुमार को भी कई बार कहा जाता है, ललन सिंह भी बोले हैं कि बिहार का नेतृत्व कर लिया, अब देश का नेतृत्व करेंगे। तो नीतीश कुमार प्रधानमंत्री के कैंडिडेट के रूप में आप किस रूप में देखते हैं?
देखिए कि इंडिया गठबंधन का जो काम चालू किया गया था, जो जो कंसेप्ट लाया था, वो तो उन्हीं का है और उन्हीं के कोशिश के बावजूद जो है इंडिया गठबंधन बढ़ा है। लेकिन ये ज़रूरी है नहीं कि प्रधानमंत्री का चेहरा कौन होगा, ज़रूरी ये है कि इंडिया गठबंधन कैसे BJP और उसके गठबंधन को हराए। प्रधानमंत्री का चेहरा जो है आपके चुनाव के बाद भी तय किया जा सकता है, तो इसलिए ये थोड़ा सा जो है प्री मैच्योर प्रश्न है आपका।
हम्म, बाद में भी हो सकता है, जैसे कि मनमोहन सिंह बाद में हुए, क्योंकि बातें आती हैं ना, चेहरा है, BJP के पास चेहरा है, तो आपके पास चेहरा नहीं, तो इसलिए हम पूछ लिए सर।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ। हाँ, तो अब क्योंकि इसमें कई पार्टियां हैं और चेहरा तो अगर आप कहेंगे तो जो है राहुल गांधी भी हैं, खड़गे साहब भी हैं, ममता भी हैं, अखिलेश भी हैं,
हम्म। ममता बनर्जी डिनाई कर गए सर।
स्टालिन भी हो सकते हैं, नीतीश जी भी हो सकते हैं, तो कोई भी हो सकता है।
<laughs> चलिए सर, चलिए शुक्रिया सर बातचीत के लिए और शुभकामनाएं सर, आप राजनीति में आए, आपको सफलता मिले।
धन्यवाद, धन्यवाद आप।
और ऐसी चर्चा है कि समस्तीपुर से आप चुनाव लड़ सकते हैं, ऐसी खबरें आई है, आप पुष्टि करें अथवा ना करें, लेकिन जो खबरें हम चाहेंगे हमारे दर्शकों को पता चले। तो पूरी बातचीत कैसी लगी सर से जो बातचीत की है, अपनी राय दीजिए कमेंट बॉक्स में। फेसबुक पे देख रहे हैं पेज को लाइक फॉलो नहीं किए कर लीजिए, यूट्यूब पे देख रहे हैं सब्सक्राइबर नहीं घंटी बजा कीजिए। जय भीम, जय भारत।